Hello and welcome to the extra class English. आज हम करने वाले हैं reach for the top chapter का फर्स्ट पार्ट, जो कि है किसके बारे में? santosh yadav के बारे में। सबसे पहले तो जाओ एंड सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को, बिकॉज english के साथ साथ बाकी सारे सब्जेक्ट की भी वीडियोस इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगी। सो, अगर हम बात करते हैं santosh yadav की, तो कौन है ये? बेसिकली शी वॉज या she is the only women जिसने माउंट एवरेस्ट को दो बार स्केल अप किया है या क्लाइंब किया है। उन्हीं के बारे में इस छोटे से नैरेटिव में हम पढ़ने वाले हैं कि वो कौन थी, कैसे उनकी जो जर्नी है वो शुरू हुई। एंड आपने देखा होगा यहाँ मैंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, इन चीज़ों को मैं साथ-साथ फिल करूँगी जब मैं उनके बारे में बताऊँगी आपको। तो स्टार्ट होता है यहाँ पे बताना कि santosh yadav एक ऐसी सोसाइटी में बॉर्न हुई थी जहाँ पे लड़के का बॉर्न होना तो काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन if a girl child is born तो उसको इतना ज़्यादा सेलिब्रेट नहीं किया जाता, मतलब उसे कर्स नहीं माना जाता, बट ज़्यादा उसको खुशी भी नहीं मानी जाती उसकी। लेकिन जब santosh yadav की मदर प्रेग्नेंट थी तो एक होली मैन ने उनको एक ब्लेसिंग दी थी कि that she will be born with a son. तो उस टाइम पे जो उनकी ग्रैंड मदर थी, santosh yadav की जो ग्रैंड मदर थी, उन्होंने सबको सरप्राइज कर दिया एक स्टेटमेंट बोल के। उन्होंने कहा कि नहीं, हमें लड़का नहीं चाहिए, we want a girl. And सारे के सारे काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, उनके लिए अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि यूजुअली ऐसी ब्लेसिंग कोई नहीं देता। यूजुअली सारे यही सोचते हैं कि हमारी फैमिली में एक सन बॉर्न हो, राइट। तो सारे के सारे काफ़ी सरप्राइज थे। तो ये जो होली मैन था, इसने यही ब्लेसिंग दी कि ठीक है, she will be blessed with a girl. So जब santosh yadav when she was born तो सारे के सारे काफ़ी खुश थे। अब खुश क्यों थे? बिकॉज इनसे पहले इनके फाइव ब्रदर्स थे, तो ये सिक्स चाइल्ड थी एंड ये पांच भाइयों की सिर्फ एक बहन थी। तो अब ये बताते हैं कि ये कहाँ पे बॉर्न हुई थी। तो ये बॉर्न हुई थी एक छोटे से विलेज में जो कि रिवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, जिसका नाम है जोनियावास। एंड रिवाड़ी कहाँ पे है? हरियाणा में। सो, इनका नाम रखा गया था संतोष। अब संतोष का मतलब क्या होता है? संतोष का मतलब होता है कंटेंटमेंट, या फिर आप कह सकते हैं सेटिस्फैक्शन। लेकिन ये अपनी लाइफ में अभी तक कंटेंट नहीं थी। जहाँ पे इनके साथ की बाकी सारी लड़कियाँ सलवार सूट या फिर आप कह सकते हैं ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेस पहनती थी, उस टाइम पे ये लड़कों की तरह प्रेफर करती थी शॉर्ट्स पहनना। एंड ये काफ़ी ज़्यादा डिटरमाइंड थी और कहती थी कि मैं हमेशा से यही सोचती थी कि मुझे चीज़ें अपनी तरीके से करनी है एंड जैसा मुझे करना है मैं वैसे करूँगी। मैं काफ़ी रैशनल थी एंड अगर किसी को प्रॉब्लम होगी या अगर कोई भी इस चीज़ पे ऑब्जेक्शन उठाता है तो सारे के सारे लोगों को बदलना होगा, सोसाइटी को चेंज करना होगा, लेकिन मैं अपने लिए काफ़ी ज़्यादा डिटरमाइंड थी। तो अब ये बताती है कि ये जो स्टडीज़ थी ये करने के लिए काफ़ी केपेबल थी, ये काफ़ी इंटेलिजेंट भी थी।
तो इनकी जो फैमिली थी वो एक लैंड ओनर्स की फैमिली थी, तो ये काफ़ी ज़्यादा रिच थे, अपने बच्चों को स्कूल भेज सकते थे एंड ये कहाँ पे भेज सकते थे, न्यू दिल्ली भी भेज सकते थे अपने बच्चों को स्कूल। लेकिन उस टाइम पे संतोष को एक लोकल विलेज स्कूल में ही जाना पड़ा था पढ़ने के लिए। तो अब इनका मन था कि एक बड़े स्कूल में पढ़े या दिल्ली में जाके स्टडी करें। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी फैमिली को ये बताया कि उनको बाहर जाके दिल्ली में जाके स्टडी करना है। लेकिन उस टाइम पे क्या होता है कि जब लड़की 16 इयर्स की हो जाती है तो दैट इन दिस डिस्ट्रिक्ट या इस तरह के बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे अभी भी दे गेट मैरिड या उनकी शादी करवा दी जाती है। लेकिन संतोष के मन में ये बात अभी नहीं थी। उन्हें पता था कि इस टाइम पे मैरिज उनके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, इनको बहुत सारी एजुकेशन जो है अभी रिसीव करनी है। तो इन्होंने अपने घर वालों को ये थ्रेटन किया कि मैं तब तक शादी नहीं करूँगी जब तक मेरी प्रॉपर एजुकेशन जो है वो मैं रिसीव ना कर लूँ। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने फैमिली से खूब लड़ी, उन्होंने बोला कि नहीं मुझे पढ़ाई करनी है, मुझे दिल्ली जाके स्टडी करनी है। तो इन्होंने कहा कि ठीक है, आप लोग अगर मुझे फंड नहीं करोगे, अगर आप मुझे पैसे नहीं दोगे पढ़ने के लिए तो मैं खुद कमा लूँगी एंड खुद स्टडी कर लूँगी। तो फाइनली ये जो स्टडीज़ है उसको अपनी कंटिन्यू करती है इन दिल्ली। देन जैसे ही इनका हाई स्कूल ख़त्म होता है ये जाती हैं जयपुर के महारानी कॉलेज में स्टडी करने के लिए। तो अगेन यहाँ पे हम कॉलेज का नाम देखते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है। सो, अपना हाई स्कूल फिनिश करके ये चली जाती हैं जयपुर में महारानी कॉलेज में, इनको एडमिशन मिल जाता है एंड वो रहती हैं कस्तूरबा हॉस्टल में। अब ये बताती हैं कि जो इनका हॉस्टल है ये बेसिकली फेस करता था अरावली हिल्स को, जो इनका रूम था वो फेस करता था अरावली हिल्स को। एंड वो रोज़ अपनी विंडो से देखती थी कि वहाँ पे जो विलेजर्स थे वो क्लाइंब करके फिर वैनिश हो जाते थे, तो जाते कहाँ थे। तो उन्होंने उस दिन डिसाइड किया कि नहीं मैं भी जाके देखूंगी कि एक्चुअली होता क्या है यहाँ पे। तो जैसे वहाँ जाने लगी उन्हें देखा एक दो और लोग थे जो उस जगह को क्लाइंब कर रहे थे, जो वहाँ जा रहे थे। तो उन्होंने उनसे पूछा क्या मैं भी तुम्हारे साथ चल सकती हूँ? तो बिकॉज वो लोगों को इतना ज़्यादा अजीब नहीं लगा, उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है तुम हमारे साथ चल सकती हो। एंड वो दिन था, उस दिन से there was no looking back. उस दिन से उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि वो माउंटेनियरिंग का बेसिकली कोर्स करेंगी, उसके बारे में स्टडी करेंगी एंड उसके बाद वो इसी तरीके के इस एक्सपीडिशंस पे या इस तरीके की जो माउंटेन क्लाइंबिंग है वो करा करेंगी। तो यही वो दिन था जब उनके लिए आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं मोटिवेटिंग डे था या वो उनकी मोटिवेशन थी। सिर्फ एक छोटा सा रूम जहाँ से वो देख सकती थी कि लोग अरावली हिल्स पे चढ़ रहे हैं, वहाँ पे क्लाइंब कर रहे हैं एंड वहाँ से नज़र नहीं आते, ये खुद वहाँ गई, अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस उन्होंने लिया। उस दिन से ये उनके लिए एक जस्ट स्टेपिंग स्टोन था उनकी फर्दर जर्नी के लिए। तो अब उन्होंने एक इंस्टीट्यूट में अपना जो एडमिशन था वो करवाया। अब इस इंस्टीट्यूट का नाम क्या है मैं आपके लिए लिखने वाली हूँ। सो, यही है इंस्टीट्यूट का नाम, Uttarkashi's Nehru institute of mountaineering. So इन्होंने पैसे बचाए कॉलेज में एंड इनरोल किया इस इंस्टीट्यूट में।
अब ये बताती हैं कि उनका जो जयपुर में कॉलेज का जो सेमेस्टर था वो बेसिकली एंड होना था अप्रैल में, लेकिन नाइनटीन्थ मई को वो एंड हुआ। और यहाँ पे बात यह थी कि ट्वेंटी फर्स्ट मई को उन्हें पहुँचना था किसी भी हालत में इस इंस्टीट्यूट पे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने फादर को एक अपॉलोजी लेटर लिखा कि वो घर नहीं आ पाएंगी एंड उन्होंने उन्हें बताया कि मैंने आपको ये नहीं बताया कि मैं यहाँ पे इनरोल हो चुकी हूँ एंड ये डायरेक्टली चली गई कहाँ पे, इन दिस इंस्टीट्यूट। वो अपने घर नहीं गई, वो सीधा इंस्टीट्यूट चली गई। उन्होंने अपने फादर को एक अपॉलोजी लेटर लिखा कि मैंने आपको बताया नहीं एंड मैं यहाँ पे हूँ। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने खुद करी, अपने डिसीजंस उन्होंने हमेशा से खुद लिए। एंड इस दिन के बाद से ये उनकी एक बिगिनिंग थी बहुत सारी एक्सपीडिशंस, बहुत सारी क्लाइंबिंग, जो अलग-अलग जगहों पे इनको ट्रेनिंग मिली, इन सब चीज़ों की एक उनके लिए शुरुआत थी। अब ऐसे ही santosh yadav बहुत सारे एक्सपीडिशंस पे जाने लगी एंड जैसे ही वो इन एक्सपीडिशंस पे जाती, उनकी जो क्लाइंबिंग स्किल्स थी वो और भी ज़्यादा इम्प्रूव होती गई। एंड डेफिनेटली उन्होंने एक रेजिस्टेंस जो थी वो कम्प्लीटली आप कह सकते हैं गेन कर ली थी अगेंस्ट कोल्ड, अगेंस्ट ऑल्टीट्यूड। ये सारी की सारी चीज़ें अब उन्हें रोक नहीं पाती थी। क्यों? क्योंकि वो एक आयरन विल की थी, उनकी जो डिटर्मिनेशन थी वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। वो फिजिकली तो बहुत स्ट्रॉन्ग थी ही, बट उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी वो मेंटली भी। एंड हम देखते हैं in just 20 years of age, यानी कि सिर्फ 20 साल की उम्र में वो एक ऐसी लड़की बनी, एक ऐसी यंग विमेन या एक यंग इंडिविजुअल बनी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया। एंड थ्रू दिस ओनली उन्होंने अपने सीनियर्स के मन में भी अपनी एक बहुत ही अच्छा जो इम्प्रेशन था वो लीव किया था। तो वो एक वैसे भी जनरली बहुत अच्छी इंसान थी एंड उसके साथ साथ उनकी जो स्किल्स थी वो काफ़ी ज़्यादा बेटर या बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो चुकी थी। santosh yadav बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल नेचर की भी थी एंड ये हमें कैसे पता चलता है, तो बेसिकली 1992 के एवरेस्ट मिशन के टाइम पे उन्होंने देखा उनके साथ में एक क्लाइंबर था that was almost dying and कहाँ पे, साउथ कोल में, ठीक है। सो वाइल क्लाइंबिंग उन्होंने पूरी कोशिश करी कि वो उसकी मदद करे, उन्होंने जितना हो सका उस क्लाइंबर की मदद करी, बट वो अनसक्सेसफुल रही एंड ये जो क्लाइंबर था ही डाइड। बट सिमिलरली एक ऐसा क्लाइंबर था जो साथ में उनके जा रहा था एंड उसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने लगी बिकॉज उसका जो ऑक्सीजन था वो ख़त्म होने वाला था। तो उन्होंने अपना जो ऑक्सीजन था वो शेयर किया इस क्लाइंबर के साथ एंड इस क्लाइंबर का नाम क्या था, मोहन सिंह, एंड वो इन्हें बचा पाए। तो ये शो करता है कि वो अभी भी उनके अंदर जो वैल्यूज़ थी वो काफ़ी ज़्यादा डीपली रूटेड थी, यानी कि उनमें एटीट्यूड नहीं था, उनमें घमंड नहीं था एंड अपार्ट फ्रॉम दैट वो सेल्फिश नहीं थी। उन्होंने देखा कि किसी को उनकी ज़रूरत है तो उन्होंने जाकर हेल्प भी करी। तो दिस शोज दैट कि उनमें स्पोर्ट्समैनशिप भी थी और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे नेचर की भी थी।
So now within 12 months ही उनको एक इनविटेशन आया था इंडो नेपालीज वुमेन एक्सपीडिशन का मेंबर बनने का एंड वो उसका एक मेंबर बन चुकी थी। तो अब उनकी जो अचीवमेंट्स थी, ऐसा नहीं था कि कोई नहीं जानता था। इनफैक्ट उनको इंडिया के हाईएस्ट अवार्ड जैसे कि पद्मश्री, उससे भी बेस्टो किया गया, यानी कि उनको पद्मश्री भी मिल चुका था। तो इंडियन गवर्नमेंट ने भी उनको रिकॉग्नाइज किया था। तो जब santosh yadav से पूछा जाता है कि वो क्या फीलिंग थी जब उन्होंने दूसरी बार भी माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया एंड वो जो फीलिंग थी वो कैसी थी, तो उन्होंने डिस्क्राइब किया कि वो इतनी ज़्यादा सरियल फीलिंग थी, इतनी अच्छी फीलिंग थी कि मैंने एक you know try colour flag अपने हाथ में ले रखा था एंड मुझे ऐसा लग रहा था मैं टॉप ऑफ द वर्ल्ड हूँ और मैं बहुत ही अच्छा फील कर रही थी कि मेरी कंट्री का जो फ्लैग है वो वहाँ पे है, मैं अपने आप को एक प्राउड इंडियन फील कर रही थी। तो यही वो हमें बताती हैं कि उनका जो एक्सपीरियंस था वो कैसा था। और सिर्फ यही नहीं, वो एक इन्वायरमेंटलिस्ट भी हैं। इनफैक्ट जब वो हिमालयाज़ के उसमें क्लाइंब कर रही थी तो वहाँ से वो 500 किलोग्राम्स जो गार्बेज था वो भी कलेक्ट करके नीचे लाई थी। तो ये हम देख सकते हैं कि उनकी एक नहीं बहुत सारी क्वालिटीज़, चाहे वो स्पोर्ट्समैनशिप हो, चाहे उनका कंपैशनेट नेचर हो, चाहे वो इन्वायरमेंटलिस्ट हो, चाहे वो हेल्पफुल हो, ये सारी की सारी चीज़ें उनकी नज़र आती है हमें। और किस तरीके से अपने लाइफ के डिसीजन उन्होंने खुद लिए, खुद अपने आप डिसाइड किया कि वो दिल्ली जाके स्टडी करेंगी, देन उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक माउंटेनियरिंग जो स्कूल है या इंस्टीट्यूट है उसको ज्वाइन करेंगी। ये सारे के सारे डिसीजंस, ये सारे के सारे लाइफ एक्सपीरियंसेस उन्होंने खुद लिए and we know now that कि वो कितनी ज़्यादा successful and apart from that कितनी ही ज़्यादा अच्छी इंडिविजुअल हैं। सो, यही था इस चैप्टर में जहाँ पे हमने पढ़ा santosh yadav के बारे में, उनके बचपन से लेकर उनके सेकेंड टाइम माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करने तक हमने देखा कैसे उन्होंने ये सारी चीज़ों को स्टार्ट किया, कैसे ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई, यही सारी चीज़ें हमने स्टडी करी। अब इसमें से अगर क्वेश्चन आएंगे तो वो भी ये आ सकते हैं कि किस तरीके से वो बाकी सबसे डिफरेंट थी। तो आप बता सकते हैं बचपन से ही जहाँ उनके सारे के सारी लड़कियाँ उनके आसपास ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेसेस पहनती थी तो वो उनसे अलग कपड़े पहनती थी एंड देन वो पढ़ना चाहती थी, मैरिज उनके माइंड में बिल्कुल भी नहीं थी एंड इसीलिए अपने पेरेंट्स से भी उन्होंने लड़कर अपनी एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस किया। किस तरीके से उन्होंने खुद इंडियन माउंट इस माउंटेनियरिंग जो इंस्टीट्यूट था इसमें अपना एडमिशन करवाया, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं आप उसमें लिख सकते हो। तो काफ़ी छोटा सा चैप्टर है, इसमें आपको डिटेल्स जो थी वो तो मैंने आपको बता ही दी है एंड बाकी सारी एक स्टोरी की तरह है जो आप याद कर सकते हो। So that's all for this video. ये तो फर्स्ट पार्ट था reach for the top का। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे इसका सेकंड पार्ट जो कि है ऐसी ही एक फियरलेस वुमेन के बारे में जिसका नाम है Maria Sharapova. So now until the next video, keep practicing, keep learning.